नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस YouTube channel में। आज का जो वीडियो है ये Honda city के बारे में है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको एक second hand Honda city ख़रीदनी चाहिए या नहीं ख़रीदनी चाहिए, या इसकी सर्विस कॉस्ट जो है वो क्या है, वो भी मैं आज आपको एक वीडियो में बताने वाला हूँ। और रेफरेंस के लिए मैंने अभी एक Honda city मेरे दोस्त से ली हुई है। मेरे पास एक्चुअली दो से तीन Honda city थी दोस्तों, लेकिन सिर्फ मैंने यही Honda city क्यों चूज़ की वीडियो में लाने के लिए, वो मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। उसके लिए वीडियो पूरा एंड तक देखिए। और अभी चलिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये Honda city जो है इसका जो एक्सटीरियर लुक है वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए अभी दोस्तों, ये जो Honda city है ये 1.5 लीटर इंजन आता है इसके अंदर और ये वी वेरिएंट है। इसके अंदर आपको एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, ये टॉप एंड वेरिएंट है दोस्तों। और जो कंडीशन है इस कार की ये बहुत ही मस्त है। यहाँ पे अभी आप ये देख सकते हो। और जो इसके जो ओनर थे, फर्स्ट ओनर, उन्होंने बहुत ही मेंटेन रखी है ये कार। अभी आप ये क्लियर कट ये वीडियो में देख सकते हो। और आज के वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ मैं कि अगर कोई मेंटेन Honda city रहते हैं, उसके किलोमीटर्स जो भी हो, वो मैं आपको अभी बताऊँगा कि क्या लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। सो चलिए अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि बता देता हूँ कि इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट और क्या है और क्या हमें देखना चाहिए।
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
मैं आपको दोस्तों इसका जो इंटीरियर है वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ये आपको एक अंदाज़ा आ जाएगा। यहाँ पे देखिए, ये ऐसा कुछ इसका इंटीरियर है, बहुत ही लेविश इंटीरियर है दोस्तों। यहाँ पे अभी आप ये देख सकते हो, हाइट एडजस्टेबल सीट भी मिल जाती है इस कार के अंदर आपको। यहाँ पे देखिए रेयर में भी आर्मरेस्ट मिल जाता है आपको। और अब ये जो सीट है ये मेरे हाइट के हिसाब से एडजस्ट की हुई है। और यहाँ पे अभी आप ये लेग रूम देख सकते हो, लेग रूम भी बहुत ही अच्छा है। और ये पीछे से ऐसे कुछ दिखती है ये कार, यहाँ पे अभी आप ये देख सकते हो। तो अभी फ्रेंड्स मैं आपको ये कार स्टार्ट करके दिखाता हूँ और यानी कि इससे आपको एक अंदाज़ा आ जाएगा कि 2013 होने के बावजूद भी ये कार क्रैंक लेने में कितना टाइम लेती है। अभी मैंने पार्शियली ऑन कर ली है ये व्हीकल।
ये देखिए, बहुत ही क्विक है दोस्तों। Honda city का ये जो 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन जो है ये बहुत ही मस्त है दोस्तों, बहुत ही पेपी इंजन है ये। यहाँ पे अभी आप ये एक्सेलरेशन का भी साउंड देख लीजिए एक बार, ये देखिए। और ये ऐसी कुछ इसकी साउंड सिस्टम मिलती है। 2013 की ये व्हीकल थी। और इसके अंदर आपको यहाँ पे ये ट्विटर्स भी मिलते हैं, यहाँ पे अभी आप ये देख सकते हो, ये देखिए। और ये जो इसका एम I D cluster है ये भी बहुत ही मस्त है। ये एक्चुअली जो एम I D screen है, सॉरी इसको टी एफ टी स्क्रीन बोलते हैं, ये जो टी एफ टी स्क्रीन है ये as compare to V variant, जो इसके नीचे का जो वेरिएंट है उसके अंदर डिफरेंट मिलती है। और इन टर्म्स ऑफ सेफ्टी अगर देखा जाए तो इस कार में आपको दो एयरबैग मिलते हैं, ए बी एस मिलते हैं, इसके बाद में सीट बेल्ट रिमाइंडर भी है ये इस कार में, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है। और इसके बाद में यहाँ पे अभी आप ये देख सकते हो कि इसके अंदर चारों पावर विंडो है और इलेक्ट्रॉनिकल एडजस्टेबल मिरर्स भी है। यहाँ पे अभी आप ये बटन देख सकते हो। और ये जो ड्राइवर साइड का जो विंडो है ये वन टच अप डाउन है, यहाँ पे अभी आप ये देख सकते हो, वन टच अप डाउन है, यहाँ पे देख सकते हो। और ये जो इसका एसी भी है दोस्तों ये बहुत ही मस्त है। 2013 की व्हीकल होने के बावजूद भी ये जो एसी है इसका बिल्कुल भी आवाज़ करता नहीं है और बहुत ही ठंडी हवा देता है दोस्तों। यहाँ पे अभी आप ये देख सकते हो। और सबसे मेन बात, जो इसके जो टॉप एंड वेरिएंट है वो टॉप एंड वेरिएंट में आपको क्रूज कंट्रोल मिलता है, यहाँ पे अभी आप ये देख सकते हो। अभी आने वाले वीडियोस में मैं आपको बता दूंगा कि इसका क्रूज़ कंट्रोल कैसे एक्टिवेट करता है। अभी फ़िलहाल मैं ये वीडियो में तो मैं सिर्फ आपको यही बताऊंगा कि ये कार लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। सो चलिए अभी मैं आपको कंक्लूजन बताता हूँ। अभी फाइनल कंक्लूजन के बारे में बात करते हैं दोस्तों। देखिए, अगर आपका अगर बजट तीन लाख रुपए है और आप अगर चाहते हो कि आपको तीन लाख रुपए में एक अच्छी सीडन कार चाहिए, सो मुझे नहीं लगता कि आपको एक पेट्रोल सीडन कार इससे अच्छी कंडीशन और इससे अच्छी गाड़ी मार्केट में और कोई है second hand car market में। बेसिकली देखा जाए तो 2013 की जो Honda city है वो आपको आराम से तीन लाख रुपए में मार्केट में मिल जाती है। और अभी ये जो कंडीशन है वो भी मैं मैंने आपको दिखा दिया कि अगर आप कोई एक ऐसे ओनर से परचेस करते हो, यानी यानी कि अगर कोई डॉक्टर, एडवोकेट या ऐसे कोई जो प्रीमियम कस्टमर्स रहते हैं जो अपनी कार जो है वो टाइम टू टाइम मेंटेन रखते हैं, सो उनकी कार जो है वो आप कंसिडर कर सकते हो।
एक अंदाज़न तीन लाख रुपए के आसपास आपको Honda city जो है वो मिल जाती है। देखिए बेसिकली अगर आप कोई भी 2014 या 15 की वैगनआर अगर आप मार्केट में देखने को जाते हो तो आपको वी एक्स आई वैगनआर जो है वो तीन या साढ़े तीन लाख रुपए के आसपास मिल ही जाती है। सो अगर वैगनआर और Honda city का हम अगर कभी कंपैरिजन करते हैं, जो कि कंपैरिजन नहीं है, लेकिन अगर इन टर्म्स ऑफ अगर हम कभी प्राइसिंग से कंपेयर करते तो देखा जाए तो Honda city बहुत ही अच्छी चॉइस है। एक तो देखिए आपको सबसे पहली बात, एक तो सीडैन कार मिल जाती है, इसके बाद में देखो आपको एक तो होंडा ब्रांड मिल जाता है, इसके बाद में सिटी आज के ज़माने में खुद एक ब्रांड बन चुका है। अगर यानी कि मार्केट में अगर किसी ने बताया कि Honda city सेलिंग के लिए, सो उसे कुछ ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता, क्योंकि ऑलरेडी ये कार का जो है स्टेटस जो है मार्केट में बहुत ही अच्छा है, जो रेपुटेशन है Honda city की वो बहुत ही अच्छी है। और अगर सर्विस कॉस्ट की हम अगर बात करते हैं तो शोरूम में आराम से चार से साढ़े चार हज़ार रुपये में ये कार जो है वो कंप्लीट सर्विस करके हो जाती है, जो कि हर दस हज़ार किलोमीटर पे ये कार की सर्विसिंग की जाती है। और अगर यही सर्विसिंग हम अगर बाहर से करते हैं तो एक अंदाज़ा आप पकड़ लीजिए पच्चीस सौ से तीन हज़ार रुपये में ये कार की सर्विसिंग हो जाएगी। ऑब्वियसली आप अगर शोरूम में जाते हो तो लेबर चार्जेस, जीएसटी वगैरह वो सब अप्लाई करके आपको चार से साढ़े चार हज़ार रुपये लग जाते हैं। अगर ये सब पैसे जो है अगर आपको बचाने हैं तो आप बाहर जाके ये कर सकते हो। और क्लच प्लेट की भी अगर हम बात करते हैं तो एक अंदाज़न पेट्रोल कार है ये, चार से साढ़े चार हज़ार रुपये में इसकी क्लच प्लेट मार्केट में मिल जाती है। आप अगर कोई मैकेनिक को क्लच प्लेट खुद परचेस करके कोई मैकेनिक को दे देते हो तो उसके फिटिंग के जो चार्जेस है वो पाँच सौ हज़ार रुपये लेके आपको एक अंदाज़न पाँच से छः हज़ार रुपये में इसकी क्लच प्लेट ओवरऑल हो जाएगी, जो कि अगले एक लाख किलोमीटर तक आराम से चलेगी। सो, मुझे नहीं लगता कि ये जो कॉस्ट है वो बहुत बड़ी है as compare to one lakh kilometres. और वैगनआर के कंपैरिजन में मुझे यही बताना था, वैगनआर या, या दूसरी कोई भी आई टेन हो जो आप तीन से साढ़े तीन लाख रुपए में देख रहे हो, उसके कंपैरिजन में Honda city बहुत ही एक अच्छी चॉइस है। और एवरेज की हम अगर बात करते हैं, सो एवरेज जो है ये कार जो है अगर आप 2000 आरपीएम के अंदर रखते हो और फिफ्थ गियर पे 80 या 90 का स्पीड मेंटेन रखते हो, सो ये कार जो है आपको आराम से 15 टू 16 किलोमीटर्स का एवरेज दे देगी। और उसके बाद में अगर देखा जाए तो तीन लाख रुपए में आपको एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, क्रूज कंट्रोल मिल जाता है अगर आप टॉप एंड Honda city लेते हो, और सीडन कार मिल जाती है। यही आज के वीडियो में मुझे बताना था। और ये जो मेरे जो दोस्त हैं जिन्होंने हाल ही में अभी ये कार परचेस की है, उन्होंने बहुत से Honda city देखी थी, लेकिन ये Honda city उन्हें बहुत ही पसंद आई। एक्चुअली ये Honda city मैंने भी देखी थी और उसके बाद में हमने ये डिसीजन लिया कि हम Honda city को प्रेफर करेंगे। और हाँ दोस्तों, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया था कि मैंने क्यों यही Honda city डिसाइड की वीडियो में लाने का। सो उसके पीछे एक बहुत ही बड़ा रीज़न है। ये अभी जिस Honda city में मैं अभी बैठा हूँ, इसके किलोमीटर्स हो चुके हैं one lakh fifty one thousand. जी हाँ दोस्तों, one lakh fifty one thousand ये कार ने कंप्लीट कर चुकी है और अभी भी ये कार जो है ये बहुत ही मक्खन चलती है। मैं अभी आपको स्क्रीनशॉट में दिखा दूंगा कि ये कार के किलोमीटर्स कितने। ये देखिए दोस्तों, ये है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। अभी ये कार में आपको रेंज दिखाई दे रही है और यहाँ पे अगर आप ये बटन प्रेस करते हो सो देखिए ये कार ने जो किलोमीटर है ये one lakh fifty one thousand seven hundred and seventy four kilometres complete कर चुके हैं और अभी भी बहुत ही मक्खन चल रही है। अगर ये कार ऐसे ही मेंटेन रखते हैं दोस्तों तो आराम से मैं कहता हूँ और एक लाख किलोमीटर तक ये कार आराम से चलेगी। और, और क्या-क्या फंक्शन है वो भी मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये ट्रिप फंक्शन है, यहाँ पे एवरेज दिखा रही है ये कार। अभी ये कार जो है ये सिटी में ही ड्राइव कर रही थी इतने देर से। सो 13.1 किलोमीटर्स ये कार का जो किलोमीटर है ये दिख रहा है, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है दोस्तों। 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन के हिसाब से 13 का एवरेज कोई बुरा नहीं है। इसके बाद में यहाँ पे रेंज दिखती है, बाद में फिर से किलोमीटर्स। और हाँ दोस्तों, ये कार में आपको कोई टाइमिंग बेल्ट मिलता नहीं है, यानी कि अगर हम Volkswagen Vento या और दूसरे कोई कोई कार्स रहते हैं जिनकी one lakh twenty thousand kilometres के बाद एक मेजर सर्विसिंग करनी पड़ती है और उस मेजर सर्विसिंग में जैसे कि टाइमिंग बेल्ट चेंज करना पड़ता है, वैसे इस कार में कुछ नहीं है, मतलब सर्विसिंग है मेजर लेकिन टाइमिंग बेल्ट का खर्चा नहीं है इस कार में। इस कार में आता है टाइमिंग चेन और वो टाइमिंग चेन जो है वो कंडीशन के हिसाब से चेक करके चेंज होती है। इसका कोई स्पेसिफिक एक मतलब टाइम इंटरवल नहीं है कि इतने इतने किलोमीटर्स के बाद ही इस कार का टाइमिंग चेंज जो है वो चेंज करना पड़ता है। अगर बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आता है, जो कि अगर कोई मैकेनिक चेक करता है उन्हें पता चलता है, अगर कोई बहुत ही ज़्यादा इंजन से आवाज़ आ रहा है तो उस टाइम जो टाइमिंग चेंज है वो चेंज करना पड़ता है। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो लगता है यूज़फुल तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे पूछ लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने उन दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जिनके पास ऑलरेडी Honda city है या और वो Honda city या कोई भी पेट्रोल कार तीन लाख के आसपास अगर उनका बजट है सो उनके साथ आप ये वीडियो शेयर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियोज़ जो है वो मैं आपके लिए लाते रहता हूँ। So bye friends.